Hurry up lest you should not miss the bus. जल्दी करो, कहीं ऐसा ना हो कि आपकी बस छूट जाए। अब इस सेंटेंस में क्या गलत है? फ्रेंड्स, लेस्ट का मतलब ही होता है कहीं ऐसा ना हो कि। लेस्ट अपने आप में ही नेगेटिव वर्ड है, इसलिए इसके साथ नॉट लगाने की ज़रूरत नहीं होती, इसलिए यहाँ शुड के साथ नॉट नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि लेस्ट अपने आप में ही एक नेगेटिव वर्ड है जिसका मतलब होता है कहीं ऐसा ना हो कि। तो हमारा राइट सेंटेंस होगा hurry up lest you should miss the bus. जल्दी करो, कहीं ऐसा ना हो कि आपकी बस छूट जाए। इसी का एक और एग्जाम्पल देखिए। Write the correct address lest parcel should go somewhere else. सही पता लिखो, ये ना हो कि पार्सल कहीं और चला जाए। फ्रेंड्स, आपको ये बात याद रखनी है कि लेस्ट का मतलब ही होता है कहीं ऐसा ना हो कि। तो अगर हम सेंटेंस में लेस्ट का यूज़ कर रहे हैं तो नॉट का यूज़ नहीं करेंगे। आई होप ये कॉन्सेप्ट आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट सेंटेंस की तरफ। नेक्स्ट सेंटेंस है हमारा I want to get my copy checked. मैं अपनी कॉपी चेक करवाना चाहती हूँ। अब इस सेंटेंस में क्या गलत है? फ्रेंड्स, हम जिसे पढ़ते हैं उसे बुक बोलते हैं और जिसमें लिखते हैं उसे कॉपी बोलते हैं, लेकिन ये बिल्कुल गलत है। इंग्लिश की किसी डिक्शनरी में ये नहीं लिखा कि जिसमें हम लिखते हैं उसे कॉपी बोलते हैं। क्यों? क्योंकि फ्रेंड्स, कॉपी का मतलब होता है नकल करना, और जिसमें हम लिखते हैं उसे कॉपी नहीं नोटबुक कहते हैं। टीचर्स भी स्कूल में यही गलती करती हैं, नोटबुक ना बोलकर कॉपी बोलती हैं, लेकिन कॉपी का मतलब होता है नकल करना। ये वर्ड बिल्कुल गलत है। हमें बोलना है, हमारा करेक्ट सेंटेंस होगा I want to get my notebook checked. मैं अपनी नोटबुक चेक करवाना चाहती हूँ। आई होप ये कॉन्सेप्ट आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो चलिए बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट सेंटेंस की तरफ। नेक्स्ट सेंटेंस है हमारा please send this courier at my new address. कृपया इस कुरियर को मेरे नए पते पर भेज दो।
अब इस सेंटेंस में क्या गलती है? फ्रेंड्स, जब भी किसी जगह की दिशा तय हो, दिशा यानी कि डायरेक्शन या फिर डेस्टिनेशन फिक्स्ड हो, तो हम टू का यूज़ करते हैं। यहाँ पर एट की जगह पर टू आएगा। क्यों? क्योंकि एड्रेस फिक्स्ड है कि हमें इसी जगह पर कुरियर भेजना है। अगर डेस्टिनेशन या फिर डायरेक्शन फिक्स्ड हो कि जिस जगह पे भेजना है वो कंफर्म्ड जगह है कि यहीं भेजना है, तो वहाँ पर हम सेंटेंस में टू का यूज़ करते हैं। तो हमारा करेक्ट सेंटेंस होगा, please send this courier to my new address. कृपया इस कुरियर को मेरे नए पते पर भेज दो। I hope ये कॉन्सेप्ट आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट सेंटेंस की तरफ। नेक्स्ट सेंटेंस है हमारा, he was one of the best student of the class. वह अपनी कक्षा का सबसे अच्छा विद्यार्थी था। अब इस सेंटेंस में क्या गलत है? फ्रेंड्स, यहाँ पर स्टूडेंट की जगह पर स्टूडेंट्स आएगा। ऐसा क्यों? क्योंकि इसके लिए आपको एक छोटा सा रूल समझना होगा, एक छोटा सा फॉर्मूला समझना होगा, और वो फॉर्मूला ये है कि जब भी सेंटेंस में वन ऑफ द आएगा, उसके बाद जो भी नाउन आएगा वो हमेशा प्लूरल में होगा। तो हमारा करेक्ट सेंटेंस होगा, he was one of the best students of the class. वह अपनी कक्षा का सबसे अच्छा विद्यार्थी था। इसी का एक और एग्जाम्पल देखिए, he is one of the best players of the team. वह टीम के सबसे अच्छे खिलाड़ियों में से एक है। अब यहाँ पर प्लेयर्स क्यों आया है? वही रूल सेम अप्लाई हुआ है। जब भी सेंटेंस में वन ऑफ द आएगा तो उसके बाद जो भी नाउन आएगा वो हमेशा प्लूरल होगा। I hope ये कॉन्सेप्ट आपको बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा। तो चलिए बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट सेंटेंस की तरफ। नेक्स्ट सेंटेंस है हमारा, each of us have done the homework. हम में से प्रत्येक ने गृह कार्य कर लिया है। अब इस सेंटेंस में क्या गलत है? Friends, each, every, neither, either, जहां भी जिस भी सेंटेंस में इन चारों में से कोई एक भी वर्ड यूज हो रहा हो, वहां पर वर्ब हमेशा सिंगुलर आएगी, लेकिन नाउन या फिर प्रोनाउन हमेशा प्लूरल होगा।
ये फैक्ट है, ये ग्रामर का रूल है जो आपको अपने माइंड में बिठाना है और समझना इसको इसी तरीके से है। तो हमारा करेक्ट सेंटेंस होगा ईच ऑफ अस हैज़। क्यों? क्योंकि सेंटेंस में ईच का यूज़ हो रहा है और मैंने अभी-अभी आपको रूल बताया है कि जब भी सेंटेंस में ईच, एवरी, नाइदर, आइदर आएगा, इन चारों में से कोई एक भी वर्ड यूज़ होगा, वहाँ पर वर्ब सिंगुलर यूज़ होगी, लेकिन नाउन या फिर प्रोनाउन प्लूरल होगा। तो यहाँ पर हैव की जगह पर आएगा हैज़। तो हमारा करेक्ट सेंटेंस होगा each of us has done the homework. हम में से प्रत्येक ने गृह कार्य कर लिया है। आई होप ये कॉन्सेप्ट आपको बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा। तो चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट सेंटेंस की तरफ। नेक्स्ट सेंटेंस है हमारा she is my cousin sister. वह मेरी चचेरी बहन है, या फिर आप कह सकते हैं वह मेरी ममेरी बहन है। अब इस सेंटेंस में क्या गलत है? फ्रेंड्स, कज़न का मतलब ही होता है भाई या बहन। कज़न के साथ ब्रदर या फिर सिस्टर नहीं लगाते। तो हमारा करेक्ट सेंटेंस होगा शी इज़ माई कज़न. वह मेरी चचेरी या फिर ममेरी बहन है। अब आपके माइंड में ये क्वेश्चन पॉपअप हो रहा होगा कि यहाँ सिस्टर तो यूज़ हुआ नहीं, तो सेंटेंस से कैसे पता चलेगा कि हम भाई की बात कर रहे हैं या फिर बहन की बात कर रहे हैं। तो ही या फिर शी से हम समझ सकते हैं कि भाई की बात हो रही है या फिर बहन की बात हो रही है। तो अगर सेंटेंस में आपने यूज़ किया she is my cousin sister या he is my cousin brother, तो वो सेंटेंस होगा इनकरेक्ट और करेक्ट सेंटेंस होगा शी इज़ माई कज़न या फिर ही इज़ माई कज़न, क्योंकि कज़न का मतलब ही होता है भाई या बहन। आई होप ये कॉन्सेप्ट आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो चलिए बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट सेंटेंस की तरफ। नेक्स्ट सेंटेंस है हमारा his dressing sense is good. वो जो कपड़े पहनता है उसका स्टाइल बहुत ही अच्छा है। अब इस सेंटेंस में क्या गलत है? फ्रेंड्स, ड्रेसिंग सेंस करके कोई वर्ड ही नहीं होता, ये गलत English है। हमेशा बोलिए his dress sense is good. वो जो कपड़े पहनता है उसका स्टाइल बहुत ही अच्छा है। ड्रेसिंग सेंस कोई वर्ड है ही नहीं English में। इस सेंटेंस में जो बहुत बड़ी गलती है वो है ड्रेसिंग सेंस।
तो हमारा करेक्ट सेंटेंस होगा his dress sense is good. वो जो कपड़े पहनता है उसका स्टाइल बहुत ही अच्छा है। I hope ये कॉन्सेप्ट आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो चलिए बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट सेंटेंस की तरफ। नेक्स्ट सेंटेंस है हमारा I thought you are singing. मैंने सोचा तुम गा रहे हो। अब इस सेंटेंस में क्या गलत है फ्रेंड्स? देखिए, मैंने सोचा, इसकी English होगी I thought, ये पास्ट टेंस है। तुम गा रहे हो, इसकी English होगी you are singing, ये प्रेजेंट टेंस है। इन दोनों सेंटेंसेस का एक दूसरे से कोई लेना देना नहीं है। क्यों? क्योंकि ये दोनों सेंटेंसेस बिल्कुल अलग हैं। लेकिन अगर हम इन दोनों सेंटेंसेस को एक कर दें, जैसे कि हमारा सेंटेंस है मैंने सोचा तुम गा रहे हो, तब ये पूरा का पूरा सेंटेंस पास्ट में बोला जाएगा। मतलब इसका फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट दोनों ही पार्ट्स पास्ट में बोले जाएंगे। तो हमारा करेक्ट सेंटेंस होगा I thought you were singing. मैंने सोचा कि तुम गा रहे हो। I hope ये कॉन्सेप्ट आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो चलिए बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट सेंटेंस की तरफ। नेक्स्ट सेंटेंस है हमारा I have problems to speak French. मुझे French बोलने में बहुत दिक्कत आती है। अब इस सेंटेंस में क्या गलत है फ्रेंड्स? जब भी आप बोलें I have problems तो उसके साथ हमेशा आईएनजी वर्ब का यूज़ करें। तो हमारा करेक्ट सेंटेंस क्या होगा? I have problems speaking French. क्यों? क्योंकि मैंने अभी आपको एक रूल बताया है कि जब भी आप बोलेंगे I have problems, उसके साथ हमेशा जो भी वर्ब यूज़ करेंगे उस वर्ब के साथ आपको हमेशा आईएनजी यूज़ करना है। एक और एग्जाम्पल देखिए इसी का, I have problem starting new profession. मुझे नया काम शुरू करने में दिक्कत है। I hope ये कॉन्सेप्ट आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो चलिए बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट सेंटेंस की तरफ। नेक्स्ट सेंटेंस है हमारा everybody will get their share. सबको अपना हिस्सा मिलेगा। अब इस सेंटेंस में क्या गलत है फ्रेंड्स? जब भी कभी सेंटेंस में एवरीबडी, नोबडी, एनीबडी, समबडी, इन चारों में से कोई एक भी वर्ड यूज हो तो ये सब सिंगुलर प्रोनाउन हैं जिनके साथ सिंगुलर ही यूज होगा।
और इस सेंटेंस में देयर का यूज़ किया गया है जो कि है प्लूरल। तो यहाँ पर गलती क्या है? प्लूरल का यूज़ नहीं होना, सिंगुलर का यूज़ होना है। तो यहाँ पर देयर की जगह यूज़ होगा हिज. तो हमारा करेक्ट सेंटेंस होगा everybody will get his share, सबको अपना हिस्सा मिलेगा। आई होप ये कॉन्सेप्ट आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करती हूँ कि आज का लेसन आपको बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा और आप इन गलतियों को कभी भी नहीं करेंगे। आज का लेसन आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको इन सब सेंटेंसेस से रिलेटेड अभी भी कोई प्रॉब्लम है, कोई भी क्वेरी आपके माइंड में है, तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you, God bless you all.